समय जब संघर्षों की चाल के साथ में लगातार गतिमान हो और व्यक्ति भी अपने प्रयासों को छोड़ने को राजी नहीं हो, तो अंततोगत्वा सफलता मार्ग प्रशस्त करते हुए प्रतीत होती है। मंगल प्रधान राशि के महानुभाव अभी ढैया के मध्य सिरे के साथ में गतिमान है, तो वहीं देवगुरु बृहस्पति मेष राशि स्थान में अपनी अंशगत व्यवस्थाओं में ढलान की ओर अग्रसर हैं। शुक्र मंगल शनिदेव की युति संगत स्थितियां जब कुछ समय के लिए बनी हुई हो, सूर्य राहु का ग्रहण दोष, बुध राहु का जड़त्व दोष भी जब हो, तो उस महीने का पूरा ही चर्चा ब्यौरा यानी मार्च 2024 के लिए किस तरह की फल सूचनाएं सामने है, इसका पूरा ही वृतांत लेकर हम यहाँ वृश्चिक राशि के महानुभावों के लिए उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। 2, 3, 29, 30 एवं 31 मार्च 2024 के साथ चंद्रमा का प्रभाव अपने नीचस्थ राशि स्थान के साथ रहेगा। शुक्र की स्थितियां चतुर्थ भावस्थ क्रम के साथ में 7 मार्च से प्रवेश कर जाएंगी। मंगल यहाँ एक तरह से भूमि स्थान के साथ में रहने वाले होंगे, स्वयं भी भूमि सुत हैं। 15 मार्च 2024 के बाद शनिदेव चतुर्थेश होकर चतुर्थ भावस्थ क्रम में वृश्चिक राशि के महानुभावों के लिए चलायमान, इनकी दृष्टि पुनः प्रथम भाव को देखती हुई, इसी वजह से ढैया का अनंतर क्रम चल रहा है। पंचम में राहु, एकादश में केतु की स्थितियां, सूर्य राहु का ग्रहण दोष 14 मार्च के बाद बनने वाला होगा। 7 मार्च से बुध की स्थितियां अपने नीचस्थ राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगी, जहां बुध राहु का जड़त्व दोष भी सामने रहेगा। देव गुरु बृहस्पति षष्ठ भाव के साथ में निरंतर गतिमान है। 1 मई 2024 को अपनी अवस्थाओं को परिवर्तित करने वाले होंगे और हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। मंगल की जो स्थितियां हैं वो यहाँ 15 मार्च से चतुर्थ भाव में प्रवेश करेंगी, उसके पहले पराक्रम में रहने वाली होंगी। नौकरी पेशा जीवन में मार्च के शुरुआती 15 दिन अद्भुत कहे जाएंगे। आपको किसी भी प्रोफाइल चेंज की तरफ जाना है, आपको किसी प्लेस स्पेसिफिक के साथ में अपनी लोकेशन को रिसाइड करवाना है, या कोई भी ऐसी अप्रोच को देखना है जो कि अपर लेवल के मैनेजमेंट के साथ में डिस्कशन की ओर जाती है, मंगल की यह अवस्था आपको काफ़ी हद तक सहयोग करेगी। इंटरनल अप्रोच के साथ में ही जो चेंजेस होते हैं, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के भीतर ही जो परिवर्तन के लिए इंटरव्यूज़ देने होते हैं, बातचीत करनी होती है, खुद को प्रूवन बेसिस के साथ में लेकर चलना होता है, शुरुआती 15 दिवसों को आप खुद के लिए अद्भुत अवस्थाओं के साथ में मानकर चल सकते हैं। आत्मविश्वास की प्रखरता भी यहाँ आपके साथ में काबिज रहने वाली होगी। मेडिकल संबंधी फील्ड में है तथा अपने क्लिनिक को एस्टेब्लिश करने की तरफ जा रहे हैं, फार्मास्यूटिकल संबंधी फील्ड में है, कुछ एड ऑन करने की तरफ जा रहे हैं, तब भी मंगल का उच्चस्थ प्रभाव के साथ में होना, भले ही डैया चल रही हो, आपके लिए शानदार क्रमिक व्यवस्थाओं को निर्मित करता है। शनिदेव कई बार व्यक्ति को अति आत्मविश्वास के साथ में भी जोड़ते हैं। इंटरव्यूज इतने दे लिए, अब क्या कोई पूछेगा हमसे, हम तो इंटरव्यूअर का इंटरव्यू एक तरह से लेने की तरफ जा रहे हैं। कई बार व्यक्ति अति उत्साह में ये भी कह देता है। ऐसी अवस्थाओं से इस महीने पूर्णकालिक तौर के ऊपर खुद को संभालने की ज़रूरत रहेगी। तो वहीं ये भी देखिएगा कि एनर्जी का जो इन्फ्यूज़न है वो अटमोस्ट पॉजिटिव लेवल पर बना रहेगा। द्वितीय भाव की चर्चा करते हैं तो फाइनेंस संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। अटके हुए रुपए और पैसे की स्थितियों में यहाँ आपके लिए त्वरित अवस्थाएं निकल कर आ सकती है। किसी लोन आदि के एक्सपेक्टेशन के साथ में आप चल रहे हैं, जहाँ से बिजनेस के प्रोस्पेक्ट डेवलप हो, तो उस पोजीशन के साथ में भी आप फ्लॉलेस मेजर्स के साथ में चलने वाले होंगे। कोई भी दुराव की प्रवृत्ति यहाँ आपके लिए नज़र नहीं आती। अपेक्षित तौर पर वृद्धि के क्रम की जो अवस्थाएं होती है वो आपके लिए निर्धारित मार्ग को बनाने वाली रहेगी। ये त्वरित गति, वाणी मृदुभाषिता लिए वो है, अटकाव भटकाव नहीं। पारिवारिक जनों का सहयोग आपके संघर्षों के मध्य आपके लिए संबल की एक ऐसी दीप्त ज्योति है जहाँ से मन पूरे पूरे तरीके से एक अलग सुखद अवस्था को प्राप्त करता चला जाता है। ये क्रमबद्ध अवस्था भी आपके लिए यहाँ पर मौजूद रहने वाली होगी, जिसमें कोई भी उतार चढ़ाव यहाँ आपके लिए गतिमान होता हुआ प्रतिबिंबित नहीं होता। यही एक मूल मंत्र अपने भीतर तक अवस्थित भाव के साथ में आप लेकर ज़रूर चलते चले जाइएगा। पराक्रम भाव की चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि पराक्रम के अधिपति चतुर्थ भावस्थ क्रम में है। शुक्र शनिदेव की युति, मंगल और शनिदेव की युति, मंगल और शुक्र का भी जो क्रमबद्ध स्थितियां हैं वो सामने। इसी वजह से यहाँ आपको व्यर्थ स्तर के ऊपर अपनी ऊर्जा का हनन करने से बचना चाहिए। लोगों के विद्रोह सामने आएंगे, कई जगह तर्क और कुतर्क की स्थितियां सामने आ सकती है, उससे हमको पूरे तरीके से संभल कर चलना है। अपने आत्मविश्वास की स्थितियों को काबिज करके लगातार गतिमान रहिएगा, परंतु अति आत्मविश्वास नहीं पनपने पाए। यहाँ यात्राओं से संबंधित कामकाज मानसिक और शारीरिक थकावट दे सकता है, उससे भी हमको पूरे तरीके से संभल कर चलने की ज़रूरत स्वयं के लिए रहने वाली होगी। ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि भाइयों तथा मित्रों के साथ में भी हम खुद को पूरे तरीके से सामंजस्यपूर्ण क्रम में लेकर चलें। किसी की मदद करने की तरफ जाना है, भले ही वो निकटवर्ती जन भी हो, हम अपनी लिमिट को डिसाइड करके चलने वाले हों, अन्यथा संबंधों में दुविधाएं निकल कर आ सकती हैं। चतुर्थ भाव की चर्चा करते हैं तो जैसे ही चतुर्थ में शुक्र की स्थितियां प्रविष्ट करेंगी, व्यक्ति मटेरियलिस्टिक लग्जरी के प्रति फैसिनेशन में आने लगता है। ये भी हासिल करना है, वो भी हासिल करने की तरफ जाना है, इस यात्रा में ये क्यों नहीं मिला, हमको इस और तीव्रता के साथ में बहुत कुछ देखना था।
इन सारी स्थितियों से बचिएगा। तो तुलनाएं कहीं ना कहीं दुविधाएं देती है। जब भी शुक्र शनिदेव साथ में होते हैं, कर्म भाव को देख रहे होते हैं, और शनिदेव जब प्रथम भाव को देख रहे होते हैं, व्यक्ति कंपैरिजन्स में बहुत फंसता है। उसने करियर में क्या हासिल कर लिया, हम कहाँ पहुंचे, उसके पूरे जीवन वृतांत को देखिए और उसके बाद में अपने जीवन को देखिए, तुलना वहां से होगी। सिर्फ एक लेवल के ऊपर तुलना कैसे हो सकती है? ईश्वरीय विधान के साथ में आपको क्या क्या मिला और आपने सिर्फ अर्थ पक्ष के साथ में तुलना करके रख दी, तो कहाँ अवस्थाएं पहुंची। इसलिए कंपैरिजन से पूरे तरीके से खुद को डिटैच करके चलिएगा। परंतु यहाँ पर आपके लिए इमूवेबल एसेट को रिलेट करते हुए जो अप्रोच है वो कंसोलिडेटेड बेस को बनाने वाली होगी। वहाँ से आप काफ़ी हद तक बेहतरी देख पाएंगे। यानी ज़मीन संबंधी निर्णय के साथ में समय को सामर्थ्यवान क्रम के रूप में देखा जा सकता है, जिसमें आपकी ऊर्जा देखते ही बनती है तथा वहीं से आप अपने प्रबुद्ध क्रम को लेकर चलने वाले होंगे। परंतु माता से वैचारिक विद्रोह से बचिएगा। पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद में जब हल नहीं निकल रहा हो और हम लगातार लोगों के साथ में संघर्षमय आवरण देख रहे हों, तो वहाँ से खुद के लिए दूरी बनाकर रखने की ज़रूरत होती है। फोर्थ हाउस में इसे रेजेम्बलेंस को अपने साथ आप एस्टेब्लिश करके ज़रूर चलिएगा। वहीं पंचम की चर्चा करें तो स्पष्ट रूपेण ये ध्यान रखें कि यहाँ आपको अपनी क्षमताओं पर कहीं ना कहीं संदेह उत्पन्न हो सकता है, उसे संभलने की ज़रूरत है। स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में इस पूरे ही महीने रिस्क की अप्रोच से बचिएगा। जहां फॉर श्योर हैं और वर्षों के निवेश को देख रहे हैं वहां प्रवेश किया जा सकता है, अन्यथा रुकें। और वहीं पर किसी रिलेशन के साथ में है, अगले व्यक्ति की ओर से प्रेशराइज करने वाली सिचुएशन आ रही है कि चलो ही चलो इस तरफ, परंतु हमें थोड़ा सा रोकना चाहिए, अपनी रफ्तार को पूरे तरीके से धीमेपन की अवस्थाओं के साथ में लेकर चलने का प्रयत्न करना चाहिए। ये फिफ्थ हाउस का मेजर कंसोलिडेटेड बेस आपके सामने रहेगा। ये भी स्पष्टता रखिएगा कि तकनीकी क्षेत्र के साथ में जो शिक्षा संबंधी क्रम होते हैं वहाँ कहीं ना कहीं आपके लिए छोटे-छोटे डिस्टर्बेंसेस सामने रह सकते हैं, उससे भी खुद को पूरे तरीके से संभालने की आवश्यकताएं आपके लिए रहने वाली होगी। फिफ्थ हाउस की ये रिजेम्बलेंस आपके साथ अटमोस्ट क्लैरिटी लेकर आती है। ये भी याद रखें कि आप यहाँ जॉब से अगर पुनः एजुकेशन के इनिशिएटिव की तरफ जाना चाहते हैं, इस महीने थोड़े से धीमेपन की आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। वहीं सिक्स्थ हाउस के डिस्कशन की ओर यदि हम बढ़ते हैं तो षष्ठ भाव में देवगुरु बृहस्पति है। स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम से जितना आप संभल कर चलेंगे उतनी ही आप अपनी जर्नी को इवॉल्विंग पर्पस के साथ में जोड़ते चले जाएंगे, ये क्लैरिटी रखिएगा। वहीं फाइनेंशियल बर्डन्स के साथ में जो कमी की स्थितियां होती है, क्योंकि मंगल शुरुआती तौर पर चौथी दृष्टि से जब अपने राशि भाव को देखने वाले हों, देवगुरु बृहस्पति गतिमान हो, तो व्यक्ति मन में एक ही बात को लगातार लेकर चलता है, मन मस्तिष्क के साथ में एक ही घर्षण होता है कि हमें ऋण मुक्त होना है। जब व्यक्ति ऋण मुक्त है तो वो अपनी रचनात्मकता को कहीं पर भी इधर उधर करने वाला नहीं होता, अपनी ताकत के साथ में चलने वाला होता है। ये अवस्था के गतिमान क्रम आपके समक्ष रहेंगे। शत्रुपक्ष बिल्कुल भी हावी नहीं है।
विजय आपके भाल पर वहां से तिलक करने वाली होगी जहां शत्रु पक्ष लंबे समय से आप पर हावी होने का प्रयत्न कर रहे थे। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में तथा IT field संबंधी कामकाज में जहां विदेश संबंधी स्थितियों का कोई भी नाम निकल कर आता है, इस समय को आप सार्थकता से परिपूरित अवस्थाओं में देखने वाले हो सकते हैं। सेवेंथ हाउस के डिस्कशन के साथ में बढ़ते हैं तो आप ये देखिएगा कि जो भी महानुभाव इंटीरियर डिज़ाइन संबंधी कामकाज, रेस्टोरेंट, टेक्सटाइल संबंधी कार्य, सौंदर्य प्रसाधन संबंधी कार्य के साथ में जुड़े हुए हैं, या आप पूरे कंस्ट्रक्शन को बिल्ड करके उसे एक तरह से बेचान की तरफ लेकर जाते हैं, ऐसी सारी संभावनाओं के साथ में अद्भुत अवस्थाएं आपके लिए रहेंगी। परंतु गृहस्थ पक्ष के साथ में तथा विशेष तौर पर ससुराल पक्ष के साथ में यहाँ आपके लिए घर्षण निकल कर आ सकते हैं, भले पत्नी पक्ष हो या फिर पति पक्ष। उस अवस्था से इस महीने संभलने की जरूरत है, क्योंकि सप्तमेश स्वयं शनिदेव और मंगल के साथ में रहने वाले होंगे। सप्तम के कारकाधिपति और अधिपति का भले ही चार दस का संबंध बन रहा हो, परंतु बिजनेस पार्टनरशिप में इस महीने बहुत ज़्यादा स्लगिश रहने की रिक्वायरमेंट रहेगी। अष्टम भाव की चर्चा करें तो अष्टम के अधिपति का पंचम भावस्थ क्रम में होना ये प्रदर्शित करता है, और वो भी नीचस्थ होना स्पष्ट तौर पर रिसर्च से आपको दूर कर सकता है। 90% तक आपने किसी भी पोजीशन के साथ में अपनी इन डेप्थ रिसर्च को पूरा कर लिया, फिर लगने लगा कि कुछ भी नहीं हो सकता, वहीं से व्यक्ति छोड़कर आगे बढ़ता है। ऐसी गलतफहमी और ऐसी गलती से 7 से 25 मार्च के मध्य बचिएगा। विदेश संबंधी कार्यों में धीमापन आता है तो इसका अर्थ ये नहीं कि हम आशा ही छोड़ दें, हमको वहाँ पर भी खुद को फ्रेम्ड प्रोसेस के साथ में लेकर चलने की ज़रूरत रहेगी। ये इस समय की एक हद है जिसको अपने साथ बनाकर रखने का प्रयत्न करें। हालांकि मेटल संबंधी कार्यों में आपके लिए तीव्रता यहाँ शुमार होती चली जा रही है। भाग्य भाव की हम चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि राहु का दृष्टि संबंध और शुरुआती तौर पर मंगल का भी दृष्टि संबंध यहाँ भाग्य भाव के साथ में रहेगा। भाग्य का सहयोग नहीं है, परंतु फिर भी आप यहाँ पर संदेह के घेरों से मुक्त होने का पूरा प्रयत्न कीजिएगा और लगातार अपने प्रयत्नों के साथ में जीवन की आभा को देखने का प्रयास कीजिएगा। नाइन्थ हाउस की ये रिजेम्बलेंस आपके साथ रहेगी। स्पिरिचुअलिटी का ड्रिवन बेस जो होता है वो इतनी तेज़ी के साथ आपके लिए यहाँ पर नज़र नहीं आता। और वहीं एकांत इन 31 दिनों में आवश्यक है। मन के भीतर जो इतने उमड़ घुमड़ कर जो सारे के सारे सिरे सामने निकल कर आते हैं, उनसे दूर रहकर चलना आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। दशम भाव की चर्चा करते हैं, ये एक योगकारक अवस्था है। परिवर्तन आपके लिए बेहतर है, परंतु शुरुआत में लगेगा कि क्यों किया, गलत निर्णय ले लिया हमने। परंतु जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको एक कंफर्ट मिलता चला जाएगा। चेंजेस के साथ में जो ग्रोथ मिली है वो आपके इवॉल्विंग पर्पस के लिए काफ़ी रहेगी। ये क्लैरिटी प्रबंधन संबंधी कामकाज में धीमापन रखिएगा।
सूर्य बुध का बुधादित्य कुछ दिनों के लिए बनेगा। बुध नीचस्थ है, जड़त्व दोष में भी है, इसलिए वहां से संभावनाओं को आप उस स्तर पर उकेरते हुए नहीं पाएंगे। वहीं पिता पक्ष की तरफ से थोड़ी सी उनके स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं गाहे बगाहे सताने वाली हो सकती है, वहां से भी संभलें। लाभ भाव की चर्चा करें तो केतु पुण्य फलों का उदय करते हैं। वहीं बुध बलि नीचस्थ परंतु अपने उच्च राशि स्थान को देखने वाले होंगे। लंबे समय से अटके हुए लाभ के सिरों के साथ में पुनः वृद्धि के प्रतिबिंब यहाँ आपके लिए स्पष्ट स्वरूप में निकल कर आने वाले हो जाते हैं। ये भी देखिएगा कि यहाँ आपको कई बार जो एक्सपेक्टेशंस होती है तथा जो फाइनेंशियल फ्लो आगे निकल कर आता है उससे डिटैच करने की रिक्वायरमेंट होती है। उस एक मूल मंत्र के साथ में अपनी आभा को निक्षेपित करके चलने का पूरा पूरा प्रयास आप करते चले जाइएगा। और वहीं द्वादश भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो द्वादश भाव के अधिपति का चतुर्थ भावस्थ क्रम के साथ में होना आपके लिए व्यय में मटेरियलिस्टिक लग्जरी की अप्रोच को कंटिन्यूअस फ्लो के साथ में एस्टेब्लिश करने वाला होता है। ये एक बात है। दूसरे क्रम के साथ में कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में यहाँ आपको 7 से 31 मार्च तक पूर्णतया संभल कर चलने का प्रयत्न करना चाहिए। इसी समय की आभा के साथ में जो भी कार्य आपके लिए किसी स्थान विशेष के साथ में जुड़े होते हैं और अत्यधिक खर्चे वहाँ से निकल कर आ रहे हैं, वहाँ से भी खुद को पूरी तरीके से धीमेपन की ओर लेकर चलने की ज़रूरत रहेगी। हनुमंत उपासना के काबिज आधार को अपनी यात्रा में ज़रूर आप शुमार करते चले जाइएगा। तो ये था मंगल प्रधान वृश्चिक राशि के महानुभावों के लिए मार्च 2024 का मासिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।